TMC और prashant kishor के बीच खटास की खबरें सामने आ गई। खबर है कि पश्चिम बंगाल निकाय चुनाव में टिकट बंटवारे के मुद्दे पर दोनों के बीच मतभेद है। यही नहीं, पार्टी के कई नेता इससे इतने नाराज हैं कि वो विरोध प्रदर्शन भी कर रहे हैं। लेकिन इस मुद्दे पर जब मुख्यमंत्री mamata banerjee से सवाल पूछा गया तो वो भड़क गईं।
Please don't ask me all this question now. It is not internal party matter.
वहीं बीजेपी को बैठे बिठाए TMC को घेरने का मौका मिल गया। सबसे पहले पार्टी नेता अमित मालवीय ने ट्वीट कर हमला बोला तो बंगाल बीजेपी ने भी ममता और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी का नाम लेकर TMC पर तंज कस दिया।
बुआ भतीजा का जो नया सर्कस चल रहे हैं पीके को लेके, ये तो एक दिन होना ही था।
बंगाल में prashant kishor की कंपनी आईपैक के साथ TMC का करार है। सौ बात की एक बात यह कि चुनावी रणनीतिकार prashant kishor पिछले साल हुए बंगाल विधानसभा चुनाव से पहले से ही TMC के साथ जुड़े हैं। लेकिन खबर है कि निकाय चुनाव को लेकर आईपैक ने सोशल मीडिया अकाउंट पर TMC उम्मीदवारों की जो लिस्ट जारी की थी उस पर पार्टी के कुछ नेता नाराज हो गए और उन्होंने इसे खारिज करते हुए खुद एक लिस्ट बनाकर उसे अलग-अलग जिलों में भेजना शुरू कर दिया।